Hello friends, welcome to my channel Swad Sarika. आज हम बनाएंगे ढाबा स्टाइल तुअर दाल। इसको अरहर दाल भी बोलते हैं। इसको हम बिल्कुल ढाबे स्टाइल में बनाएंगे। अरहर दाल सभी लोग बनाते हैं, बट इस ट्रिक से बनाएंगे तो बहुत अच्छी बनेगी। ये खाने में टेस्टी लगेगी। चलिए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए एक बाउल दाल और एक प्याज बारीक कटा हुआ, आधा चम्मच हींग, आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच घी, एक चम्मच हल्दी, थोड़ी सी अदरक बारीक चॉप करी हुई, दो से तीन पीस लहसुन के बारीक चॉप करे हुए, दो लाल मिर्च, एक हरी मिर्च और थोड़ी सी धनिया पत्ती। अरहर दाल को पहले हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने से दाल अच्छे से पक जाती है और अंदर तक पक जाती है और इसका गर्मी भी निकल जाती है। इसको हम वॉश करके पंद्रह मिनट रख देंगे। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं हमारी दाल को। अब हम बनाएंगे दाल। दाल को हम कुकर में डालेंगे। अब इसमें डेढ़ ग्लास पानी डाल देंगे, हल्दी और नमक स्वादानुसार। अब इसमें हम लो फ्लेम में एक सीटी लगा लेंगे। ये देखिए दाल बन चुकी है। ऐसी कंसिस्टेंसी बन रहनी चाहिए। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें घी ऐड करेंगे। थोड़ा सा घी रख लेंगे तड़का मारने के लिए। अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे गरम होने के बाद में। बारीक चॉप करी हुई अदरक, लहसुन, लहसुन को पका लेंगे। मीडियम फ्लेम में पकाना है। अब इसमें हम प्याज ऐड करेंगे।
प्याज को हम थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे। हरी मिर्च ऐड कर देंगे। ये देखिए, प्याज ब्राउन होने लगा है। प्याज पक चुका है। अब इसमें हम दाल ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे हाई फ्लेम पे। ये देखिए, दाल बॉईल होने लगी है। अब इसमें हम धनिया पत्ती ऐड करेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने एक बाउल में निकाल लिया। अब इसमें तड़का मारेंगे। तड़का मारने के लिए यहाँ पे हमने एक तड़का पैन लिया है और उसमें आधा चम्मच घी ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से गरम कर लेंगे घी को। अब इसमें हम जीरा डालेंगे, लाल मिर्च, थोड़ा सा भून लेंगे लाल मिर्च को भी, और हींग ऐड करेंगे, इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको दाल में डाल देंगे। ये देखिए, हमारी दाल बन चुकी है। ये तड़का दाल है, ढाबे स्टाइल में ही मैंने बनाई है। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thank you.